हेलो दोस्तों, Pardesi Flight यूट्यूब चैनल पर आप सभी का welcome है। दोस्तों, फ्लाइट और ट्रेवल की कुछ जरूरी खबरों पर बात करते हैं, कुछ जरूरी अपडेट पर बात करते हैं। तो पहली और बड़ी अपडेट जो है वो Philippines की तरफ से आई है। Philippines गवर्नमेंट ने 10 देशों से फ्लाइट से पाबंदी हटा ली है, जो ट्रेवल बैन था वो हटा लिया है। ये 10 देश हैं India, Pakistan, Bangladesh, Nepal, Sri Lanka, UAE, Oman, Thailand, Malaysia और इंडोनेशिया। इन 10 देशों पर कोविड 19 की वजह से जो दूसरी लहर आई थी उसके बाद अप्रैल में ही पाबंदी लगा दी गई थी और पाबंदी को लगातार आगे बढ़ाया जा रहा था। अब Philippines के गवर्नमेंट ने फैसला किया है कि इन 10 देशों से पाबंदी हटाई जा रही है। ये पाबंदी कल 6 सितंबर से हट जाएगी, इसके बाद आप ट्रेवल कर सकेंगे। अभी जो ट्रेवल करने के लिए जरूरी होगा वो ये कि आप Philippines जब ट्रेवल करेंगे तो उसके लिए आपको Philippines में 14 दिन क्वारंटीन भी रहना होगा। ये अनिवार्य किया गया है Philippines की गवर्नमेंट की तरफ से। तो जो भी लोग Philippines ट्रेवल करना चाहते हैं वो कोविड 19 के जो नियम है, जो प्रोटोकॉल है, उसका पालन करते हुए Philippines के लिए ट्रेवल कर सकते हैं। बड़ी संख्या में लोग Philippines के लिए भी ट्रेवल करते हैं। तो बहरहाल जो पाबंदी झेल रहे थे, जो लगातार परेशान थे Philippines Flight के लिए, तो वो अब Philippines के लिए ट्रेवल कर सकते हैं। Philippines की गवर्नमेंट ने 10 देशों से फ्लाइट से पाबंदी हटा ली है, जिसमें India, Pakistan, Bangladesh, Nepal, Sri Lanka, UAE, Oman, Thailand, Malaysia और इंडोनेशिया है। तो बहरहाल जो भी लोग ट्रेवल करना चाहते हैं वो अब 6 सितंबर कल से ट्रेवल कर सकेंगे इंडिया से Philippines के लिए। अगली अपडेट इंडिया UAE flight को लेकर है। तो आज 5 सितंबर से फुली वैक्सीनेटेड वालों के लिए अबू धाबी में ट्रेवल करने पर 10 दिन होम क्वारंटीन का नियम समाप्त किया जा रहा है। आज से जो भी लोग फुली वैक्सीनेटेड होकर अबू धाबी एयरपोर्ट के लिए ट्रेवल करेंगे उन्हें अब 10 दिन क्वारंटीन नहीं होना पड़ेगा। तो ये एक बेहतर खबर है अबू धाबी ट्रेवल करने वालों के लिए, जिनका visa Abu Dhabi, Sharjah, Ajman, Fujairah या और स्टेट का है दुबई छोड़कर, उनके लिए तीन चीजें जरूरी है। पहला आईसीए का अप्रूवल, दूसरा 48 घंटे के अंदर का पीसीआर टेस्ट और तीसरा एयरपोर्ट पर 6 घंटे के अंदर का रैपिड पीसीआर टेस्ट। ये तीन चीजें आपके लिए जरूरी है अगर आप अबू धाबी के लिए ट्रेवल कर रहे हैं या शारजा के लिए ट्रेवल कर रहे हैं या दुबई छोड़कर जो अन्य स्टेट का आपका रेजिडेंस का वीजा है, अगर यहाँ के लिए आप ट्रेवल कर रहे हैं तो यहाँ के लिए तीन चीजें आपके लिए जरूरी हैं। तो अबू धाबी ट्रेवल करने वालों के लिए आज से जो भी लोग फुली वैक्सीनेटेड होकर ट्रेवल करेंगे उन्हें 10 दिन होम क्वारंटीन रहने की कोई जरूरत नहीं है। तो ये दोस्तों अबू धाबी की तरफ से एक अपडेट थी। अगली अपडेट इंडिया Kuwait flight को लेकर। तो Kuwait के लिए इंडिया से फ्लाइटें शुरू हुई है। पहली फ्लाइट केरल से Kuwait के लिए पहुंच चुकी है, जिसमें एक सौ सड़सठ यात्री पहुंचे हैं केरल से Kuwait Flight में। ये जजीरा एयरवेज की चार्टर फ्लाइट थी। फ्लाइटों के टिकट बहुत महंगे। दिल्ली से जो फ्लाइट ऑपरेट हो रही है जजीरा एयरवेज की 6 सितंबर को कल ऑपरेट हो रही है, उसके टिकट लगभग एक लाख उनतीस हजार रुपये हैं। क्योंकि अभी Kuwait गवर्नमेंट की तरफ से एक कोटा निर्धारित किया गया, एक लिमिट निर्धारित की गई है कि इतने से ज्यादा लोग ट्रेवल नहीं कर सकते हैं। हर देश के लिए अलग अलग कोटा दिया गया है। अभी जो भारत के लिए कोटा दिया गया है वो पचपन सौ अट्ठाईस लोगों का है, यानी एक हफ्ते में इंडिया से पचपन सौ लोग ही Kuwait के लिए डायरेक्टली ट्रेवल कर सकते हैं। तो इस कोटे के बाद टिकटें काफी महंगी हैं। आने वाले समय में जब फ्लाइटें और ऑपरेट होंगी, कोटा बढ़ाया जाएगा तो कुछ सस्ते होने की उम्मीद है। बहरहाल ये Kuwait को लेकर बात होगी दोस्तों कि केरल से Kuwait के लिए पहली फ्लाइट पहुंची है जिसमें एक सौ सड़सठ लोग यात्रा करके Kuwait पहुंच चुके हैं, जो काफी खुश हैं अपने काम पर वापस लौटकर। अगली अपडेट पाकिस्तान और तुर्की फ्लाइट को लेकर है। तो तुर्की ने पाकिस्तान से आने वाले यात्रियों के लिए चौदह दिन क्वारंटीन का जो नियम था, जो होटल क्वारंटीन का नियम था, उसको समाप्त कर दिया है। उन लोगों के लिए जो लोग फुली वैक्सीनेटेड हैं, यानी पाकिस्तान से जो भी लोग फुली वैक्सीनेटेड होकर तुर्की के लिए ट्रेवल करेंगे, अब उनको चौदह दिन होटल में क्वारंटीन रहने की जरूरत नहीं है, अब वो क्वारंटीन फ्री होकर यात्रा करेंगे। तो ये तुर्की और पाकिस्तान को लेकर हो गया। अगर Saudi की दोस्तों बात करें तो Saudi को लेकर अभी कोई नई अपडेट नहीं है, कोई लेटेस्ट अपडेट नहीं है। अभी भी वही लोग Saudi अरब के लिए ट्रेवल कर सकते हैं डायरेक्ट, जो लोग Saudi अरब से छुट्टी पर आए हुए हैं और Saudi अरब से ही वैक्सीन की दोनों डोज लगवाकर India आए हुए हैं। जो लोग India में वैक्सीन लगवा चुके हैं, इसके अलावा जो लोग एक वैक्सीन Saudi अरब में और एक वैक्सीन India में ले चुके हैं, वो लोग अभी डायरेक्ट Saudi अरब के लिए ट्रेवल नहीं कर सकते। अगर उनको ट्रेवल करना ही है तो वो चौदह दिन क्वारंटीन होकर ओमान से या फिर बहरीन से या फिर मालदीव से Saudi अरब जा सकते हैं। आगे कोई अपडेट होगी दोस्तों फ्लाइट और ट्रेवल को लेकर तो वो आप तक पहुंचाई जाएगी। इसके लिए आप Pardesi Flight यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, गुड बाय।